आज से चार महीने पहले हमने खबर देखी थी कि भारत ने ऑफिशियली अपने Nuclear Program के सेकेंड स्टेज में एंट्री ले ली थी, बिकॉज हमने हमारा पहला इंडिजिनस फास्ट ब्रीडर रिएक्टर जो है उसकी कोर लोडिंग को विटनेस किया था। इस पूरी की पूरी चीज़ को लेकर हमने एक सेपरेट वीडियो भी बनाई थी, जिसको अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा। और आज दोस्तों उसी चीज़ को लेकर एक बहुत ही बड़ा अपडेट आया है, बिकॉज फाइनली हमारा जो न्यूक्लियर एनर्जी का रेगुलेटर है, एटॉमिक एनर्जी का जो रेगुलेटर है, उसने इसी पर्टिकुलर फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में फ्यूल लोडिंग के लिए जो हरी झंडी है उसको यहाँ पर प्रदान कर दिया गया है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, खबर जो है ये कल ही सामने आई है दैट इंडिया के एक न्यूक्लियर माइलस्टोन के रूप में हमारा जो रेगुलेटर है उसने फास्ट ब्रीडर रिएक्टर के लिए जो फ्यूल लोडिंग है उसको अब ऑफिशियली ग्रीन लाइट यहाँ पर दे दी है। इसके बहुत सारे बहुत बड़े-बड़े मायने होने वाले हैं। सबसे पहली बात तो इसका मतलब इनडायरेक्टली बेसिकली ये है कि इंडिया के द्वारा अब एक ऐसा Nuclear Reactor तैयार कर लिया गया है जिसमें कि डायरेक्टली आपको यूरेनियम की आवश्यकता पड़ती ही नहीं है। हमारा जो स्टेज टू का जो हमारा Nuclear Reactor है इसमें आपको डायरेक्ट यूरेनियम डालने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। इसके बारे में डिटेल में मैं आगे चर्चा करूंगा, लेकिन ये अपने आप में बहुत बड़ी बात इसलिए बन जाती है बिकॉज इसमें हम लोग Thorium का इस्तेमाल करने लग जाते हैं। एंड इसका जो बेस्ट पार्ट है वो यही है दोस्तों कि इंडिया के पास Thorium के थोड़े बहुत नहीं बहुत भारी भंडार देखने को मिलते हैं। पूरी दुनिया में जितना भी Thorium है उसका ऑलमोस्ट 25% जो भंडार हैं वो केवल और केवल आपको भारत के ही अंदर देखने को मिल जाते हैं। आप इसके आंकड़े भी देख सकते हैं, 900,000 टन से भी ज़्यादा का जो Thorium है वो आपको केवल भारत में ही देखने को मिल जाता है। इतना ही नहीं, ये वाला जो पर्टिकुलर रिएक्टर हमारे द्वारा यहाँ पे तैयार किया गया है इसके इंटरनेशनल इम्प्लीकेशंस भी बहुत सारे हैं। दुनिया में अगर मैं सबसे बड़े न्यूक्लियर एनर्जी के लीडर की बात करूं, जिसको कि जनरली अमेरिका माना जाता है, वो भी दोस्तों ऐसा फास्ट ब्रीडर रिएक्टर तैयार नहीं कर पाया है। वो भी अभी भी स्मॉल modular reactor की टेक्नोलॉजीज पे काम कर रहा है, लाइट वाटर रिएक्टर की टेक्नोलॉजीज पे काम कर रहा है। अगर मैं जर्मनी की बात करूं, जिसको पहले न्यूक्लियर एनर्जी का लीडर माना जाता था, उसने भी ऐसे रिएक्टर पे काम नहीं किया है, बल्कि वो तो अब और नए न्यूक्लियर रिएक्टर्स को यहाँ पर बना ही नहीं रहे हैं। एंड इसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा जो कि भारत को इंटरनेशनल लेवल पे होने वाला है कि अब हमें न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप की लॉन्ग टर्म में मेंबरशिप की आवश्यकता पड़ेगी ही नहीं, जिस चीज़ को लेकर चाइना पिछले कई सालों से भारत की मेंबरशिप को कंप्लीट होने में बहुत सारी अड़चने पैदा कर रहा था। बात करेंगे इन सभी एंगल्स के बारे में, समझेंगे Nuclear Program की जो तीन स्टेजेस हैं वो क्या हैं, कैसे काम करती हैं एंड भारत को इस पर्टिकुलर कदम से क्या-क्या फ़ायदा होगा उसके बारे में चर्चा भी करी जाएगी। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा, Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स करोलबाग और मुखर्जी नगर में आ चुके हैं, नई दिल्ली में एंड साथ में उत्तर प्रदेश के Prayagraj में भी आ चुके हैं। सभी ऑफलाइन सेंटर्स में हम लोग जीएस कोर्सेज, साथ में CSAT, essay writing classes, current affairs coverage, साथ में Test Series जैसी सेवाएं अवेलेबल करवा रहे हैं। कोई भी आपको डाउट है आप लोग सेंटर को विजिट कर सकते हैं या फिर नीचे दिए गए इन फ़ोन नंबर्स पर फ़ोन भी कर सकते हैं। सो, अभी हमें जो खबर देखने को मिली है, वेरी वेरी शॉर्ट में आपको बता दूं, एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड के द्वारा जो क्रूशियल परमिशंस हैं जिसके माध्यम से ये जो हमारा प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर है ये ऑपरेशनलाइज होगा, इसको लेकर जो परमिशंस हैं वो ग्रांट कर दी गई हैं। ये वाला जो फास्ट ब्रीडर रिएक्टर है कहाँ पे लोकेटेड है, ये हमें कलपक्कम में देखने को मिलता है। ये दोस्तों ये वाला आपका जिसका दूसरा नाम मद्रास एटॉमिक पावर स्टेशन है जो कि तमिलनाडु में है, इसी पर्टिकुलर एटॉमिक पावर स्टेशन में ये वाला हमें फास्ट ब्रीडर रिएक्टर देखने को बेसिकली मिल जाता है। Now in order to understand कि ये कैसे काम करता है, इसका थोड़ा बैकग्राउंड समझना होगा। बेसिकली जो ये फास्ट ब्रीडर रिएक्टर है, जैसा कि इसका नाम है फास्ट ब्रीडर, यानी कि ये एक ऐसा रिएक्टर है जो कि जितना तेल खाता है उससे ज़्यादा तेल ये प्रोड्यूस करता है। इसको आप देख सकते हैं, एक ऐसी मशीन कहा जाता है which produces more nuclear fuel than it consumes. तो मान लीजिए कि आपने इसमें X amount of nuclear fuel को ऐड किया तो ये X से भी ज़्यादा आपको न्यूक्लियर फ्यूल यहाँ पर प्रोड्यूस करके देगा। इसको और अच्छे से समझना है तो ये इंडिया का पूरा का पूरा थ्री स्टेज Nuclear Program है। स्टेज वन में हम लोग बेसिकली क्या करते हैं, जिसमें कि आपको मालूम होगा प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर्स देखने को मिलते हैं। ये वही वाले रिएक्टर्स हैं जो कि भारत में अलग अलग लोकेशंस में, कलपक्कम में, कुदनकुलम में या फिर और कहीं पर भी, काकरापार में ले लीजिए, तारापुर में ले लीजिए, कैगा में ले लीजिए, जितने भी हमारे जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं वो सारे के सारे प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर्स हैं जो कि थ्योरेटिकली स्टेज वन के रिएक्टर्स माने जाते हैं। स्टेज वन में आप लोग क्या क्या करते हैं, इसमें आप लोग एक तो हैवी वाटर को ऐड करते हैं, दूसरा आप लोग यूरेनियम 238 को यहाँ पे ऐड करते हैं, और उसके बाद जब स्टेज वन कंप्लीट हो जाती है तो यहाँ पर जो आपका फ्यूल बाहर निकल कर आता है, यानी कि जो फ्यूल बच जाता है उसमें जो बचने वाला फ्यूल है उसको हम लोग डिप्लीटेड यूरेनियम बोलते हैं और यही वाला जो डिप्लीटेड यूरेनियम है इसको फिर हम लोग ऐड ऑन करते हैं स्टेज नंबर टू में। और यहाँ पर हम लोग केवल एक चीज़ और ऐड करते हैं, हम लोग यहाँ पे प्लूटोनियम 239 को ऐड कर देते हैं एंड साथ में हम लोग Thorium को भी ऐड करना शुरू कर देते हैं। और यही इसका सबसे बड़ा सिग्निफिकेंस बन जाता है, क्योंकि स्टेज टू में अगर आप ध्यान से देखें तो डायरेक्टली आपको यूरेनियम ऐड नहीं करना, केवल जो बचा हुआ यूरेनियम है उसको ऐड करना है और साथ में प्लूटोनियम और Thorium आपको यहाँ पर ऐड करना है। और यही इसकी सबसे खास बात है, क्योंकि Thorium के लिए अब हमें किसी पे भी डिपेंडेंट होने की आवश्यकता नहीं है। अगर मैं आपके साथ आंकड़े शेयर करूं तो कहा जाता है कि पूरी दुनिया का जो 25% ऑफ Thorium Reserves हैं वो केवल और केवल भारत में देखने को मिलते हैं। ये मान लीजिए कि this is almost equal to limitless energy जो कि भारत यहाँ पे प्रोड्यूस कर सकता है। अगर मैं इसके आंकड़े बताऊं तो इंडिया में 963,000 टन्स के आसपास हमें Thorium देखने को मिलता है, जिसमें कि जो पुराने कुछ आंकड़े बताते हैं कि 35% आंध्र प्रदेश में है, फिर तमिलनाडु, ओडिशा, केरला, वेस्ट बंगाल, बिहार जैसे प्रदेशों में आपको देखने को मिल जाता है। इसको अगर आप स्टेज को आगे लेकर जाएं तो वंस अगर आपका स्टेज टू यहाँ पे पूरा हो जाता है, यहाँ से दोस्तों निकल कर आता है यूरेनियम 233, और इसको जब आप Thorium के साथ कंबाइन कर देते हैं तो इवेंचुअली जो स्टेज थ्री है उसमें से जो निकल कर आता है वो फिर से यूरेनियम 233 निकल कर आता है। और अगर आप एक बार स्टेज थ्री में पहुंच जाते हैं, ये एक ऐसी स्टेज है जो कि सेल्फ सस्टेनिंग स्टेज है, यानी कि आपको फिर पुरानी किसी भी स्टेज के ऊपर निर्भर करने की आवश्यकता पड़ती ही नहीं है। तो ये अहमियत है स्टेज टू की, because once अगर आप स्टेज टू से स्टेज थ्री में चले जाते हैं, this will basically mean कि आपके पास अनलिमिटेड एनर्जी अब देखने को मिल जाती है। नाउ ये क्यों बहुत बड़ी बात कही जा रही है? पहली बात तो इंडिया के Nuclear Program के लिए बहुत बड़ी बात है। अगर आप ध्यान से देखें, पचपन साल का सफ़र तय करते हुए हमने 1969 में हमारे Nuclear Program को शुरू किया था एंड आज 55 ईयर्स के बाद हमने दोस्तों फाइनली स्टेज टू में ऑफिशियली एंट्री ले ली है। दूसरी बड़ी बात यहाँ पर यह भी है कि जो ये फास्ट ब्रीडर रिएक्टर है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, जितना तेल ये खाता है उससे ज़्यादा तेल ये प्रोड्यूस करता है, यानी कि आपकी जो खपत है वो कम होने वाली है, प्रोडक्शन है वो ज़्यादा होने वाली है। उसके बाद जो न्यूक्लियर वेस्ट जनरेट होता है फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में, ये भी as compare to stage one काफ़ी हमें कम देखने को मिलता है। इसके साथ अगर हम लोग इसके जियोपॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस की बात करूँ, इंटरनेशनल लेवल पे इम्प्लीकेशंस की बात करूँ, तो वहाँ पर भी कहा जाता है कि इंडिया को न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप की मेंबरशिप की ही आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
एनएसजी का आपको इतिहास बताता हूँ। इसको बनाया ही इसलिए गया था बिकॉज 1974 में इंडिया ने जब अपने न्यूक्लियर टेस्ट को कंडक्ट किया था, और ये बनाया ही इसलिए गया था ये सोच के कि इंडिया को इस ग्रुप में एंट्री नहीं देंगे। इंडिया काफ़ी टाइम तक कोशिश करता रहा कि हमें इस ग्रुप में एंट्री मिले, लेकिन चाइना हर बार ये बोलता था कि क्योंकि इंडिया एनपीटी का हिस्सा नहीं है तो हम लोग कभी भी इंडिया को एनएसजी का हिस्सा बनने नहीं देंगे। जिसकी प्रॉब्लम क्या हो रही थी कि हमें यूरेनियम जो प्रोक्योरमेंट में काफ़ी दिक्कत आ रही थी, लेकिन अब चूंकि हम लोग स्टेज टू पे आ चुके हैं, चूंकि इसमें डायरेक्टली यूरेनियम की आवश्यकता नहीं पड़ती है, तो बेसिकली अब हमें एनएसजी की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी, बिकॉज थोड़ी बहुत मात्रा में अगर हमें यूरेनियम चाहिए उतना तो हमें वैसे ही भारत के पास देखने को मिल जाता है। एंड ओवरऑल इसमें जो हमारी डिपेंडेंस थी कि चाइना अड़चन बना हुआ था, वो वाली डिपेंडेंस भी यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी। एंड ऑल्सो इंटरनेशनली ये सिग्निफिकेंट इसलिए भी बन जाता है दोस्तों बिकॉज जो फास्ट ब्रीडर रिएक्टर की टेक्नोलॉजी है, ये भारत दुनिया में सेकंड ऐसा कंट्री है, इसके बाद केवल रशिया ने इस टेक्नोलॉजी को थ्योरेटिकली डेवलप किया है। एंड जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, स्टेज टू का मतलब बेसिकली यही है कि अब हम लोग जल्दी ही स्टेज थ्री में एंट्री ले लेंगे। So overall it is a very very huge huge milestone जिसको कि फाइनली भारत ने यहाँ पे अचीव कर लिया है। Before I end the video, मैं यहाँ पर यहाँ पर थैंक्स करना चाहूँगा पूरे इंडिया की तरफ से कि ये पूरा का पूरा जो प्रोग्राम था, ये एक बहुत ही विजनरी साइंटिस्ट थे होमी भाभा, जिन्होंने इस पूरे के पूरे प्रोग्राम को यहाँ पे विजुलाइज किया था, सोचा था कि अगर हम लोग ऐसा कर लेते हैं तो इंडिया हमेशा के लिए एनर्जी में सेल्फ रिलायंट हो जाएगा। एंड दोस्तों इन्हीं की वजह से आज हम लोग स्टेज टू पे आए हैं। And also I would like to thank Bhavini over here, क्योंकि भाविनी जो है वो यहाँ पर वही कंपनी है जिसने कि ये P F B R indigenously Bharat में बिल्ड और ऑपरेट करने की क्षमता इस भाविनी कंपनी की ही वजह से हमें यहाँ पर देखने को मिली है। बाकी आप लोग जो भी सोचते हैं हमें डेफिनेटली बता सकते हैं अपनी राय कॉमेंट सेक्शन में। Thank you so much for listening, stay tuned.